अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? फ्रेंड्स, आज का ये मेरा जो वीडियो होने वाला है, ये होने वाला है Allamanda plant के बारे में। तो ये जो मेरा प्लांट है, ये मैं अभी कुछ दिन पहले nursery se लाई हूँ और ये मेरा plant laye hue मुझे एक हफ़्ता हो गया है। तो आज एक हफ़्ते बाद मैं इसकी repotting करने जा रही हूँ। एंड Allamanda के जो flowers होते हैं वो बहुत ही प्यारे होते हैं। इसके साथ ही फ्रेंड्स, इसके जो flowers होते हैं वो बहुत ही बिग साइज़ के होते हैं और बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में आते हैं। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों को बताऊंगी कि कैसे आप अपने plant का सॉइल मिक्स कैसा रेडी करना है। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। एंड उसके साथ ही फ्रेंड्स, ये मेरा एक पुराना plant है Allamanda का, जो कि जिसमें पिंक कलर के flowers आते हैं। तो देखिए, बहुत ही प्यारा plant है और फ्लावरिंग देखिए आप कितनी अच्छी क्वांटिटी में इसमें फ्लावरिंग हो रही है। तो बहुत ही प्यारे इसके flowers होते हैं, साइज़ भी इसके बहुत बिग होता है और क्वांटिटी भी बहुत ज़्यादा होती है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम लोग स्टार्ट करते हैं हमारा सॉइल मिक्स रेडी करना हमारे न्यू plant के लिए। तो सबसे पहले हम लोग दो पॉट सॉइल लेंगे और हमारे सॉइल में सैंड मिक्स है, आप में नहीं है तो आप कर सकते हैं। उसके बाद हम लोग एक पॉट कोकोपिट लेंगे, क्योंकि हमारा Allamanda का जो plant है उसको पानी बहुत ज़्यादा पसंद है और कोकोपिट बहुत देर तक अपने अंदर मॉइस्चर बना के रखता है। उसके बाद यहाँ हम लोग ले रहे हैं एक पॉट वर्मी कंपोस्ट। उसके बाद हमने लिया है एक मुट्ठी बोन मिल। इसके बाद हम लेंगे दो मुट्ठी नीम खली। नीम खली हमारा फंगिसाइड का भी काम करता है और पोटास का भी काम करता है। तो दो मुट्ठी नीम खली लेने के बाद जो हमारा लास्ट है वो है थोड़ी सी लकड़ी की राख हम लोग अपने जो सॉइल मिक्स हमारा है उसमें ऐड कर देंगे। और एक चीज़ और फ्रेंड्स, आप ध्यान रखें इस चीज़ का कि आप अपने plant को repot करने टाइम ये देख लें कि आपका plant जिस सॉइल में लगा है वो सूखा हुआ है या फिर गीला है, क्योंकि अगर गीला होता है तो उसको निकालने में बहुत प्रॉब्लम होती है और अगर सॉइल थोड़ा सूखा होता है तो देखिए बहुत आराम से आपका जो plant है वो निकल आता है। तो इस चीज़ का ध्यान रखें कि जब आप अपने plant को लगाएं तो उस टाइम आपका जो plant जिस सॉइल में लगा है वो थोड़ा सूखा हुआ हो। और साथ ही plant को निकालने के लिए आप पॉलीथीन को कट करना ही सबसे अच्छा स्टेप होता है, क्योंकि अगर आप पॉलीथीन में से ज़बरदस्ती plant को निकालते हैं तो आपका plant ख़राब भी हो सकता है। तो बहुत आराम से आप इस तरह कट करके अपने जो plant है उसको बाहर निकाल लें। एंड अब हम लोग अपने plant को लगाना स्टार्ट करते हैं। और फ्रेंड्स, अगर Allamanda plant की बात करें तो ये plant मैं nursery se लेके आई थी और ये मुझे पड़ा था अराउंड 90 के अराउंड ये मुझे पड़ा था। तो 90 रुपीज़ के अराउंड ये plant मुझे पड़ा था और plant अच्छा था, अच्छा हेल्दी plant था। इसके साथ ही मेरे पास जो मेरा पुराना Allamanda का plant है वो पिंक कलर के flowers देता है।
तो ये इस plant में येलो कलर के flowers आ रहे थे तो मैंने सोचा कि मैं इसको अपनी बालकनी में इस plant को ऐड करूँ। और देखिए, जब आप अच्छे से अपने plant में, अपने plant को लगा लें, उसके बाद जो सॉइल है उसको अच्छे से आप लोग दबा दें, अच्छे से प्रेस कर दें चारों साइड से। देखिए, इस तरह से आप चारों साइड से अपने जो plant है, जो सॉइल मिक्स है, उसको दबा दें अच्छे से। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये जो allamanda का plant है ये लग चुका है और plant लगाते लगाते मुझे शाम हो गई थी। तो हमारा ये plant माशाल्लाह बहुत ब्यूटीफुल है, जो इसके flowers हैं वो बहुत ज़्यादा ब्यूटीफुल हैं। एंड फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी हो ज़रूर से लाइक कीजिएगा, चैनल को Subscribe कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।